Hello everyone, welcome back to my channel Pinkyroykiindianrecipe। स्वागत है आप सबका पिंकी रॉय की इंडियन रेसिपी में। तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं Chane daal का करेल, जो कि हमारे गांव में इसको Chane daal का करेल बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं? ये पुरानी डिश है और ब-, बनती बहुत अच्छी है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने चने की दाल को मतलब रात में भिगो लिया था, तो ये पूरी तरह से भीग चुके हैं और फूल चुके हैं। तो इसको हम सिलबट्टे में पीस कर रखेंगे। इसका पेस्ट बना लिया है हमने, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से सिलबट्टे से हम सारा पेस्ट तैयार कर लेंगे, इसका मिक्सचर। तो यहाँ पर हमने खड़े मसाले भी लिए हैं। खड़े मसाले में हमने सब कुछ डाला है, साबुत धनिया, मिर्च, काली मिर्च, लहसुन, और यहाँ पर हमने प्याज और हरी मिर्च को बारीक चॉप कर लिया है मिलाने के लिए। तो दोस्तों हम चने की दाल के मिक्सचर में ये सारा कुछ मिला देंगे और उसके बाद हम बनाएंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमने चूल्हे में एक बड़ा सा बर्तन रखा है, उसके अंदर दो तीन गिलास पानी डाल लिया है और इसके तवेली के मोहरे में एक सूती कपड़ा लगा दिया, बांध दिया अच्छी तरह से, जिससे भाप में पकेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम चूल्हे में बना रहे हैं। और दोस्तों आप लोग भी बनाएं, ये एक पुरानी डिश है और बहुत खाने में अच्छी भी लगती है। और ये पहले के लोग भी बनाते थे, आज भी वही डिश चली आ रही है। ये अभी के लोग भी बना के खाते हैं, हमारे गांव में बनाते हैं। तो इस तरह से हम पलटा पलटा के इनको अच्छी तरह से भाप में पका लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो तीन हमने बना लिया है, बना के दिखा दिया है। ये अच्छी तरह से पक भी जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मेरी मम्मी किस तरह से ये गोला डिजाइन का कतली बना रही है। तो इस तरह से गोल गोल बना के और भाप में हम पका लेंगे। Chane daal की कतली को हम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए मेरी मम्मी ने इस तरह से रख दिया आराम से। तो दोस्तों इसी तरह से हम Chane daal की कतली पूरी बना के रेडी कर लेंगे। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं दोस्तों Chane daal की कतली की करीदार रेसिपी, और बहुत टेस्टी बनती है, अच्छी भी लगती है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमने सारी Chane daal की कतली बना के रेडी कर लिया है। अब चलिए बनाते हैं इसकी करी। तो दोस्तों कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है, उसमें डालेंगे सरसों का ऑयल तीन बड़ा चम्मच। तो दोस्तों हम आपको एक काट के भी दिखाते हैं, मतलब कितने अच्छी तरह से इसमें प्याज और मिर्च दिख रही है और अच्छे से ये पक भी चुके हैं, ये देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमने तड़के के लिए एक बारीक प्याज चॉप कर लिया है, लहसुन करी चॉप कर ली, एक चम्मच जीरा, एक बड़ा इलायची, दो तेज पत्ते, एक छोटे से दालचीनी का टुकड़ा और अदरक का टुकड़ा एक इंच। तो ऑयल गर्म हो चुका है, तो इसमें हम डाल देंगे सारा तड़के का सामान। तो इनका कलर चेंज करेंगे जीरा चटकने के लिए, मतलब जीरा चटकेगा उसके बाद हम मसाला डाल देंगे इसमें। तो दोस्तों हम अदरक को किस कर डालेंगे इसमें, आप कूट कर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सिलबट्टे में मसाला भी रेडी हो गया है पीसकर। तो आप हमारे जीरा का कलर, प्याज का कलर चेंज हो गया, तो अब हम इसमें डालेंगे मसाला पिसा हुआ।
तो दोस्तों, हमने मसाला और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। मसाला को पकाएँगे पाँच छः मिनट के लिए अच्छे से भून के और इसमें थोड़ा सा एक चुटकी हींग डालेंगे। तो मसाला को हम जब तक दोस्तों भूनेंगे, जब तक इसमें कलर चेंज नहीं हो जाता, इसका ऑयल नहीं निकल आता मसालों से। तो दोस्तों हम एक चम्मच इसमें डालेंगे गोल्डी मसाला, जिससे हमारी जो सब्ज़ी और टेस्टी बनेगी। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मसाला हमारा मतलब भुन चुका है। अभी इसको हम दो तीन मिनट के लिए और भूनेंगे अच्छी तरह से। तो दोस्तों मसाला हमारा भुन के रेडी हो चुका है, ऑयल भी मसालों ने छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चने की दाल की कतली। तो इस तरह से हम सारी कतली डाल देंगे। तो दोस्तों हम मसालों को और चने की दाल की कतली को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, मिला देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो दोस्तों हम चने की दाल की कतली को और मसालों को अच्छी तरह से मिला दिया। उसके बाद हम डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। दोस्तों ग्रेवी आप अपने अनुसार से कर सकते हैं। यहाँ पर हमने तीन गिलास बड़ा पानी डाल दिया है। तो दोस्तों हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक। उसके बाद हम इसको पकाएँगे। दो तीन मिनट के लिए इसको हम बॉयल आने देंगे और पकाएँगे ग्रेवी को। तो दोस्तों हमारा Chane daal का करेल बनकर रेडी हो चुका है। Chane daal का करेल किस किस के यहाँ बनता है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों अगर आपको मेरे ये पूरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँचे और वीडियो को मेरे शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों आप लोग इस Chane daal के करेल को गर्म गर्म पराठा, पूड़ी, रोटी के साथ सर्व करें। आपको खाने में बहुत टेस्टी लगेगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye. तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। तो बने रहिए मेरे वीडियो में शुरू से लास्ट तक।